नमस्कार, मैं ravish kumar. पांच साल से हर बजट में और बाद में यही बताया जाता रहा सरकार की तरफ से कि आयकर दाताओं की संख्या बढ़ती जा रही है, बेस बढ़ गया है। आज इस बढ़ी हुई संख्या में से तीन करोड़ लोगों को कम कर दिया गया। 2020-21 में जब आप आयकर रिटर्न भरने जाएंगे तो पांच लाख तक की आय वालों को कुछ नहीं करना होगा, ना टैक्स देना होगा, ना ही रिटर्न फाइल भरनी पड़ेगी, यानी फॉर्म भी नहीं भरना पड़ेगा। अभी तक सरकार बताती रही कि टैक्स देने वाले और रिटर्न फॉर्म भरने वालों की संख्या बढ़ रही है। रिटर्न भरने वालों की संख्या तीन दशमलव सात नौ करोड़ से बढ़कर छह दशमलव आठ पांच करोड़ हो गई है। इसमें से तीन करोड़ आयकर दाताओं को 2020-21 के बजट में से माइनस कर दिया जाएगा। इनसे साढ़े अठारह हजार करोड़ का टैक्स सरकार को मिल रहा था, यानी इतनी छूट सरकार ने दी है। एक तरह से अब आयकर देने वालों की संख्या करीब चार करोड़ रह जाती है, उससे थोड़ी कम। इतनी कोशिशों के बाद, इतनी सख्ती, टेक्नोलॉजी वगैरह वगैरह के बाद सात करोड़ आयदाता आयदाता आयकरदाता मिले थे, फॉर्म सबको मिला के उनमें से तीन करोड़ बाहर। यह संख्या बताती है कि भारत में भयंकर आर्थिक असमानता है। 120 करोड़ की आबादी में चार करोड़ लोग ही हैं जो टैक्स देने के लिए मिले हैं। बाकी बचे हुए आयकर दाताओं को भी कुछ ना कुछ मिला है, चार करोड़ वालों को। जैसे दूसरे फ्लैट पर नोशनल किराए के आधार पर टैक्स समाप्त, ब्याज की राशि पर टैक्स अब चालीस हजार रुपए, जो बैंक में ब्याज होता है फिक्स्ड डिपॉजिट वगैरह का, चालीस हजार रुपए तक अब नहीं लगेगा। पहले दस हजार रुपए ब्याज पर लगता था। सभी वेतन भोगी भोगी वर्ग के लिए स्टैंडर्ड डिडक्शन को चालीस हजार से बढ़ाकर पचास हजार कर दिया गया है। इस छूट में पांच लाख तक सालाना आमदनी वालों को तेरह हजार की बचत होगी, यानी उनके हाथ में हर महीने एक हजार से कुछ रुपया अधिक आ जाएगा। जिनकी आमदनी साल में पांच लाख से एक रुपए भी अधिक है वो इस, इस छूट से बाहर है। अब आते हैं किसानों पर, जिसे ऐतिहासिक बताया जा रहा है। दो हेक्टेयर से कम के मालिक किसानों को साल में छह हजार रुपया मिलेगा, दो दो हजार की तीन किश्तों में। पहली किश्त इकतीस मार्च 2019 तक जमा करा दी जाएगी। चुनाव से पहले बीस हजार करोड़ रुपए इस पर बांट दिए जाएंगे। पूरी योजना के लिए पचहत्तर हजार करोड़ का बजट है। इस कारण कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय का बजट सड़सठ हजार आठ सौ करोड़ से सीधा बढ़कर एक लाख उनतीस हजार पांच सौ पचासी करोड़ हो जाता है। अभी योग्य किसानों की सूची नहीं बनी है, वित्त मंत्री ने कहा सूची नहीं बनी है, बनाई जाएगी। जो बटाईदार हैं, खेतीहर मजदूर हैं, उन्हें इस योजना में नहीं रखा गया है। India budget dot G O V dot in में जाइए तो पिछले बजट के दावों को देखिए, खर्चे को देखिए और नए बजट के प्रावधान को देखिए, तस्वीर आपको काफी दिखेगी। जैसे 2018-19 के बजट में प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत हर खेत को पानी देने की एक स्कीम थी के लिए छब्बीस सौ करोड़ का बजट रखा गया था और उस पर खर्च हुआ था इक्कीस सौ इक्यासी करोड़। अब 2019-20 के बजट में 1700 करोड़ कम कर दिया गया है, मात्र 903 करोड़ रखा गया है। यह योजना छियानवे जिलों के लिए थी जहां 30 प्रतिशत गारंटीड सिंचाई सिंचित भूमि नहीं थी, मतलब उस पर सिंचाई की गारंटी नहीं थी। क्या वित्त मंत्री ने यह बात प्रमुखता से बताई कि अटल भूजल योजना के नाम पर एक करोड़ का प्रावधान दिखा, इससे क्या होने वाला है? इससे अधिक तो उनके नाम पर पोस्टर बन जाते होंगे। आजकल एम्स का नाम लिया जाता है, इसे जिन इलाकों में इसकी घोषणा होती है वहां उम्मीद की लहर दौड़ती है। उम्मीद की लहर के शिकार लोगों के लिए इसी जनवरी में 20 एम्स को लेकर संसद की स्थायी समिति की रिपोर्ट का हाल बताता हूं। अभी तक पिछले छह एम्स ही सुचारू रूप से चालू नहीं हो सके हैं। भोपाल, पटना, जोधपुर, भुवनेश्वर, रायपुर, ऋषिकेश। इनमें से डॉक्टर प्रोफेसरों के 55 से तिरासी फीसदी पद खाली हैं। गैर फैकल्टी स्टाफ में 77 से निन्यानवे प्रतिशत पद खाली हैं। 16 साल का यह रिकॉर्ड है, इसलिए 20 एम्स 20 एम्स की करतल ध्वनि से थोड़ा सतर्क रहें। विदर्भ और मराठावाड़ के मराठवाड़ा के सूखे सूखे के लिए एक अतिरिक्त बजट थी 500 करोड़ की पिछले बजट में, अब ये 300 करोड़ है। नेशनल हाईवे फंड में टोल से 10,000 करोड़ वसूले जाने का टारगेट रखा गया है, क्योंकि पिछले साल 9,000 करोड़ वसूला जा चुका है। अब आते हैं नमामि गंगे प्रोजेक्ट पर। 2018-19 में इस प्रोजेक्ट के लिए 2250 करोड़ का प्रावधान था, मगर सरकार ने अपने बजट में लिखा है कि मात्र 700 करोड़ खर्च हुए। या और 2019-20 के बजट में करीब 1500 करोड़ रुपए नमामि गंगे में कम कर दिए गए हैं। क्या वित्त मंत्री ने लोकसभा में यह बात बताई कि क्यों नमामि गंगे प्रोजेक्ट का पैसा साढ़े पंद्रह सौ करोड़ कम किया गया है और क्या इस बात पर ताली बजी? ये बताते तो क्या सदस्य सदस्यों की क्या प्रतिक्रिया होती? इसलिए आप सिर्फ हेडलाइन पर ना जाएं, हेडलाइन के हिसाब से बहुत कुछ अच्छा है, लेकिन डेडलाइन देखिए। 10 करोड़ मजदूर को 3000 की पेंशन मिलेगी हर महीने, लेकिन जब वो 60 साल के हो जाएंगे, उससे पहले 29 साल की उम्र से उन्हें 31 साल तक हर महीने 100 रुपए जमा कराने होंगे। जो 18 साल के मजदूर हैं उन्हें हर महीने 55 रुपए जमा कराने होंगे और इतना ही हिस्सा सरकार अपने तरफ से जमा कराती रहेगी, तब जाकर जब वे 60 साल के होंगे 3000 की मासिक पेंशन मिलेगी। इसके लिए सरकार ने मात्र 500 करोड़ का प्रावधान रखा है। असंगठित क्षेत्र में 45 करोड़ से ज्यादा लोग काम करते हैं, उनमें से 10 करोड़ लोगों को 3000 की पेंशन जब वो 60 साल के हो जाएंगे तब मिलेगी। सोचिए 2050 में क्या आप हेडलाइन बनना अभी बनाना चाहेंगे? अब एक और चीज बताता हूं, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का भी बजट घटा है। 18-19 में 3400 करोड़ रुपया दिया गया था, 19-20 में उनतीस सौ नवासी करोड़ यानी 400 करोड़ कम हो गया। Model ITI multi skill training institute के खाने में कोई पैसा नहीं दिखा। यही नहीं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी मंत्रालय का रिकॉर्ड देखिए तो 2018-19 में रिसर्च के लिए 609 करोड़ था। इतना क्या रिसर्च हो गया कि दो आ, पैसा घटाकर चार सौ तिरानवे करोड़ कर दिया गया। आंगनवाड़ी और आशा वर्कर को 3000 का मानदेय मिलता था, 50% बढ़ाने की बात वित्त मंत्री ने कही है, तो वित्त मंत्री ने कहा कि 50% बढ़ेगा, तो इस हिसाब से साढ़े चार हजार हुआ। वो खुश नहीं है। सरकार ने एक और योजना बताई थी, बनाई थी गर्भवती महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए छह हजार रुपए देने के लिए, सपोर्ट के लिए। पिछले बजट में जो खर्च हुआ वह हैरान करने वाला है। 2018-19 में, ये इसी बजट में सारा हिसाब है, 2400 करोड़ रुपया दिया गया, मगर खर्चा हुआ 1200 करोड़ ही। कागज पर यह योजना खूब ताली लूटती रही, आधा पैसा भी खर्च नहीं हुआ। 2019-20 के लिए 2500 करोड़ रुपया दिया गया है। स्वच्छ भारत अभियान का भी बजट कम हुआ है। टेक्सटाइल मिनिस्ट्री का बजट भी 1300 करोड़ रुपया कम हुआ है। फसल बीमा योजना से गेम चेंज नहीं हुआ, एमएसपी बढ़ाने के दावों से गेम चेंज नहीं हुआ, तो 500 रुपए महीने देने की घोषणा को क्या गेम चेंजर कह सकते हैं? हमारे साथ यशवंत सिन्हा जी हैं, पूर्व वित्त मंत्री, और Rajiv Kumar जी हैं, NITI Aayog के उपाध्यक्ष। राजीव जी, चूंकि आप सरकार के भी प्रतिनिधि हैं, हम आपसे ही जानना चाहते हैं कि अगर आप किसान होते और आपको मैं 500 रुपया प्रति महीने देता तो आपकी जिंदगी, आप उस पैसे से आप अपनी जिंदगी कितनी बदल पाते?
बात से बहुत ज़्यादा अवगत हैं, क्योंकि मैंने देखा है कि आप पूर्व उत्तर प्रदेश और बिहार वगैरह में घूमते हैं। वहाँ पे गांव में अगर आप गरीब किसान के घर में, झोपड़ी में जाके देखें तो मुझे ख्याल है कि आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि वो किस आमदनी पर किस तरह से रहता है और पाँच सौ रुपये प्रति माह उसके लिए क्या मतलब रखते हैं। ये हम लोग जो यहाँ अमीर लोग हैं जो बैठे हुए हैं, उनको लगता है कि बहुत कम रकम है।
हम्म।
और दूसरी चीज़ ये भी है कि देखिए, ये उन लोगों को नहीं दी जा रही जो कि बिल्कुल ही मतलब जिनके पास वो हर तरह से बेकार है या लाचार है, ये उनको दी जा रही है जिनके पास चार दशमलव नौ चार एकड़ ज़मीन है, मतलब दो हेक्टेयर ज़मीन है।
हम्म।
तो इसके ये ये बार बार ये कहना कि पाँच सौ रुपये में कुछ नहीं होगा और ये बिल्कुल जो है वो जैसे कि राहुल गांधी जी ने फरमा दिया कि वो तो बिल्कुल एक तरह से बेइज्जत है।
हम्म। नहीं नहीं नहीं, राहुल का किसानों ने भी कहा कि 500 से कुछ नहीं होगा। आप बता दें कि 500 से क्या होगा, वो कितना यूरिया खरीद लेगा, क्या कर लेगा 500 रुपए से?
नहीं, पाँच सौ से देखिए, नहीं नहीं देखिए, पाँच सौ से बात यह है कि पाँच सौ रुपये ज़्यादा मिलना, उसमें कम से कम वो ये तो कर सकता है कि अगर बच्चे की स्कूल की फीस नहीं दे पा रहा तो वो दे देगा, अगर वो बच्चे को जो है वो शाम को खाना नहीं खिला पा रहा तो वो दे देगा, अगर वो ये तो कर सकता है कि अगर वो कुछ बीज नहीं ला पा रहा तो वो ले लेगा।
हम्म। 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 हम्म।
वो उन छोटे किसानों को बेचारों को पानी तक खरीदना पड़ता है अपना, और कई बार वो पैसा नहीं होने से वो पानी खरीदने से वंचित रह जाते हैं, तो वो तो कर सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
पाँच सौ रुपये अभी भी छोटे किसान के लिए एक गांव की अर्थव्यवस्था में मेरे विचार में तो काफी मायने रखते हैं। मैं गांव जाता रहता हूं हर महीने, तो मुझे कुछ तो इसका अंदाज है और मेरे ख्याल में आपको पूरी तरह से होगा।
यशवंत सिन्हा जी, ठीक है, यशवंत सिन्हा जी, जी यशवंत सिन्हा जी, आप सहमत हैं कि 500 करोड़ 500 रुपए से छोटे किसानों को जो गांव में रहता है उसको फायदा होगा?
तो ये सवाल आप जो मुझसे पूछ रहे हैं जी,
<clears throat> देखिए रवीश जी, इसको किसी एक खास संदर्भ में हमें देखना चाहिए।
हम्म।
पिछले लगभग पाँच वर्षों में किसानों की माली हालत में भयंकर गिरावट आई है।
उन्होंने जो पैदा किया उसका मूल्य उन्हें नहीं मिला, चाहे एमएसपी के द्वारा यानी सरकार के द्वारा, ना बाजार में, और उनको हजारों रुपए का नुकसान प्रतिवर्ष हुआ है। अब उसमें एक तरफ तो उनको नुकसान हो रहा है जो कंटिन्यू कर रहा है, और उसमें आप उनको अगर 500 रुपये प्रति माह देते हैं तो वो क्या पहनेगा क्या निचोड़ेगा। लेकिन उससे भी बड़ी बात जो है वो ये है कि ये जो चुनाव के अस्सी दिन पहले इस अंतरिम बजट में ये प्रावधान किया गया है, वो सरासर इस बात के लिए है कि हम किसानों का वोट खरीद लें। जैसे किसान का वोट जो है वो बिकाऊ है और आप उसको दो हज़ार रुपये मार्च अंत तक देंगे और अप्रैल मई में कहेंगे कि हमने तुमको दो हज़ार रुपया दिया इसलिए तुम हमको वोट दे दो। तो किसान देश का बिकाऊ नहीं है, वो उसी तरह मर्यादित एक नागरिक है जैसे हम सब हैं। और सरकार का ये सोचना कि इस छोटी रकम से प्रभावित करके वो उनका वोट पा जाएंगे, मुझे लगता है कि ये अपमानजनक है।
हम्म। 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 ठीक है। एक बात यह है कि जो पांच लाख तक की आमदनी वालों को जो राहत दी गई है, यशवंत सिन्हा जी, मैं इस सवाल पर आता हूं, उसे एक बड़ी राहत बताई जा रही है। आ, सरकार ने, वित्त मंत्री ने कहा कि तीन करोड़ लोग अब बाहर हो गए, साढ़े अठारह हजार करोड़ की उनको तीन करोड़ लोगों को हम राहत दे रहे हैं। आ, क्या आपको नहीं लगता कि ये एक जरूरी कदम था, भले ही देर से लिया गया, लेकिन इसके मिलने से जो लोग इसके दायरे में आ रहे थे आ, उनमें काफी सकारात्मकता आएगी?
नहीं, उनको तो ज़रूर फायदा होगा क्योंकि वो Income Tax के दायरे से बाहर चले गए और बहुत सारी परेशानी से रिटर्न वगैरह भरने से वो बच गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये exemption लिमिट नहीं है, ये रिबेट है।
हम्म।
और exemption लिमिट और रिबेट में फ़र्क ये है कि रिबेट की वजह से ये सीमित है उन्हीं लोगों तक जिनकी आमदनी पाँच लाख है, और जहां पाँच लाख और एक रुपये हुई कि ये कोई उसको फायदा नहीं होगा।
हम्म। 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 हम्म।
जब आप exemption देते हैं तो हर स्लैब में लोगों को फायदा होता है।
हम्म। हम्म।
<clears throat> तो उस दृष्टिकोण से देखें तो ये आ, बहुत आ, इसका लिमिटेड असर है उन्हीं लोगों पर जिनकी आमदनी पाँच लाख रुपए सालाना है टैक्सेबल इनकम।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसके साथ ही साथ मैं आपके ध्यान में, क्योंकि आप कई सारे आंकड़े दे रहे थे अभी, मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि एक तरफ तो तीन करोड़ लोगों को इन्होंने बाहर कर दिया टैक्स नेट से, और दूसरी तरफ इन्होंने पर्सनल Income Tax में जो बढ़त दिखाई है वो पाँच लाख उनतीस हजार करोड़ रुपए से बढ़कर छह लाख बीस हजार करोड़ रुपए है।
हम्म।
माने पाँच उनतीस से छह बीस, लगभग एक लाख करोड़ रुपए की बढ़त।
हम्म।
तो आप जो खर्च के आंकड़े दिखा रहे थे रवीश जी, हम लोगों को शायद आमदनी के आंकड़ों को भी देखना चाहिए, क्योंकि आमदनी बढ़ा चढ़ा कर पेश की गई है।
हम्म।
जीएसटी का भी वही हाल है, कॉरपोरेशन टैक्स का भी वही हाल है।
ठीक है जी।
तो मैं इसलिए इसको पॉइंट आउट कर रहा हूं कि अगर आप गणित देखें इस बजट का, तो आप पाएंगे कि ये जो दावा है कि जो इनका राजकोषीय घाटा है, फिस्कल डेफिसिट, वो 3.4 पर रहेगा, वो एक मैनिपुलेटेड आंकड़ा है।
हम्म। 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 ठीक है Rajiv Kumar जी, यह बहुत कोशिश हुई और ये बताया जाता रहा कि टैक्स बेस बढ़ रहा है, आ, तो अब तो टैक्स बेस कम हो गया। आ, क्या ये आंकड़ा अपने आप में नहीं है कि इतना बड़ा देश, 120 करोड़ से अधिक की आबादी वाला देश, और इसमें बहुत कोशिश हो, मान लेते हैं कि सारी कोशिश ईमानदारी से हुई टैक्स पेयर को खोजने की, उसमें सख्ती करने की, अब हमारे पास कुल जमा चार करोड़ लोग ही हैं। तो ये बता रहा है हमारी अपनी आर्थिक स्थिति का भी कि इतने बड़े देश में मात्र चार करोड़ लोग टैक्स आयकर दाता हैं।
देखिए, आज का जो आंकड़ा बताया गया और जो कि आंकड़ा सही है वो ये है कि आज छह दशमलव चार करोड़ लोग वो हमारे इनका वो प्रत्यक्ष कर देते हैं। और इसको रवीश जी 130 करोड़ का ना देखकर ये कहना चाहिए कि हमारे देश में 25 करोड़ घर हैं, परिवार हैं, हाउस होल्ड हैं, क्योंकि हर परिवार में एक ही एक ही करदाता होता है, कहीं कहीं दो हो जाते हैं। तो 130 करोड़ का आंकड़ा बताने की मेरे ख्याल में चीज जो है वो गलत है।
हम्म।
और इसको अगर आप देखें कि <clears throat> अभी भी कम है, ये छह साढ़े छह करोड़ अगर हैं 25 करोड़ में से तो अभी भी कम है, मगर है तो करीब 25 प्रतिशत अब हो गया है।
हम्म।
अभी से आज से चार साल पहले तीन दशमलव सात करोड़ हुआ करता था, तो इसमें बहुत बढ़ोतरी हुई है और यह अच्छी चीज है और इसमें और भी बढ़ोतरी हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर मैं यशवंत सिन्हा जी को सम्मान ये कहना चाहता हूं कि उन्होंने जो गणित के बारे में बताया है वो मेरे ख्याल में उनको फिर से आंकड़े देखना चाहिए, क्योंकि जो टैक्स बॉयंसी के आंकड़े हैं वो पहले से कम किए गए हैं। जीएसटी में जो है वो सात दशमलव पांच लाख करोड़ इकट्ठा करने को बताया गया है, जबकि अठारह उन्नीस के लिए जो बजट था वो सात दशमलव चार करोड़ था, उसमें कम कलेक्ट हुआ, उसको देखते ही उसको उसको सिर्फ दो परसेंट से बढ़ाया गया है। और जहां तक जहां तक प्रत्यक्ष कर का सवाल है, हमारा इस बार कलेक्शन 22 परसेंट हुआ था और पांच से छह लाख करोड़ करने में 20 परसेंट से कम का आंकड़ा आता है, शायद 17 परसेंट का आंकड़ा आता है। तो ये गणित जो है वो बिल्कुल सही है और इस गणित के हिसाब से इस बजट का जो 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 प्रावधान है सारी सारी स्कीम्स को फंड करने का वो पूरी तरह से किया गया है।
राजीव जी जी हम्म
और एक आखिरी चीज़ मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जी, मैं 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 ये कहना चाहता हूँ कि मुझे नहीं लगता कि ये सुहाता है कहते हुए कि हम जो हैं वो किसानों को खरीदने की कोशिश कर रही है सरकार।
जी जी हम्म
हम, मेरे ख्याल में ये सरकार में भी ऐसे लोग हैं जो समझते हैं कि इस किसान का अपना आत्मसम्मान होता है और वो दो हजार रुपए से खरीदा नहीं जा सकता।
हम्म।
मगर बात यह है कि क्या ये भी ना करते?
पांच सौ रुपया प्रति महीने दे रहे हैं। अगर आप खरीदना, अगर आप यशवंत सिन्हा की इस बात से सहमत नहीं है कि खरीदने जा रहे हैं, पर पांच सौ रुपया आप क्या दे रहे हैं?
क्या यशवंत सिन्हा जी, क्या यशवंत सिन्हा जी ये कहना चाहते हैं?
आपने जब एमएसपी बढ़ाई तब कहा आपने कि हमने स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के हिसाब से पचास प्रतिशत दे दिया, तो इसका मतलब वो भी फेल हुआ है ना कहीं ना कहीं।
जी
आपकी सारी योजनाएं फेल हुई हैं, तभी तो उसके विकल्प के रूप में आप ये योजना लेकर आए हैं कि चलो पांच सौ रुपया और देकर देखते हैं।
नहीं देखिए, देख, नहीं देखिए सारी, देखिए रवि जी, सारी योजनाएं फेल हुई ये तो मैं खैर हरगिज नहीं मान सकता। बहुत सारी योजनाओं का जमीन पर बहुत अच्छी तरह से जो है वो इम्प्लीमेंटेशन हुआ है और ये बात आपको साफ जाहिर है, वरना ऐसे ही तीस करोड़ जो है वो बैंक अकाउंट खा, खाते नहीं खुल जाते हैं, उसमें अस्सी हजार करोड़ रुपया जमा नहीं हो जाता है। मगर हाँ, ये बात ज़रूर है और ये बात मानना पड़ेगी कि जो न्यूनतम दाम की जो बात हुई थी वो 22 क्रॉप्स के लिए हुई और उन 22 22 सारे जो हमारी जो क्रॉप्स हैं उनमें वो पूरी तरह से वो लागू नहीं हो पाई और उसकी बहुत सारी वजह हैं।
हम्म।
और उसकी बहुत सारी वजह ये, ये भी है कि ये ज़्यादातर काम सारा राज्य सरकारों के जिम्मेदारी पे होता है और वही लोग करते हैं इसको, और वो कई कई बार वो उसको करने में मेरे ख्याल में संभव उनके लिए नहीं हो पाता है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए हम लोगों ने इस बार तीन तरह की प्रावधान भी किए थे न्यूनतम सप्लाई करने के लिए, और आगे भी इसका देखेंगे कि कैसे न्यूनतम जो दाम है वो किसानों को ठीक से मिल सके। मगर ये जो पाँच सौ रुपये महीने की बात है वो एक सिर्फ ट्रांजिटरी सपोर्ट है। बात किसान को ठीक से बात करने के लिए जो, जो अच्छी तरह से उसको सुचारू रूप से कृषि क्षेत्र को चलाने के लिए हमें कई कदम उठाने पड़ेंगे।
ठीक है।
उसका इशारा पीयूष गोयल जी ने किया था ये कहते हुए कि हम अपने कृषि क्षेत्र को मॉडर्नाइजेशन करेंगे।
एक एक मैं नौकरी के पहलू पर बात कर लेना चाहता हूं। जी यशवंत सिन्हा जी, आपको लगता है कि इस बजट में नौकरी को बढ़ाने की कोई संभावना नजर आती है?
जी।
क्योंकि मैं बजट देख रहा था, आप लोग ज्यादा बेहतर समझते हैं कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री का ही बजट काफी कम कर दिया गया है, और जब 6000 करोड़ का पैकेज दिया गया था तब यह कहा गया था कि इस पैकेज से ये 10 लाख नौकरियां या रोजगार पैदा होंगे। मालूम नहीं वो रोजगार कहां पैदा हुए, कौन लेकर गया, लेकिन फिर भी मैं जानना चाहता हूं कि इस बजट में बेरोजगारों के लिए, नौजवानों के लिए आपने क्या देखा है?
देखिए, <clears throat> ये तो स्पष्ट है कि बेरोजगारी इस समय देश की आ, शायद सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि सारे आंकड़े ये बताते हैं कि <clears throat> न केवल रोजगार के अवसर नहीं बढ़े, बल्कि जो लोग रोजगार में थे उनका भी रोजगार खत्म हो गया, डिमोनेटाइजेशन के चलते, नोटबंदी के चलते हुआ हो या एक गलत ढंग से जीएसटी लागू करने के चलते हुआ हो। और अब आंकड़े आ रहे हैं कि एक करोड़ दस लाख नौकरियां तो एक साल पिछले साल ही कम हो गई, नौकरियां नहीं जॉब्स। लेकिन इस बजट में इसीलिए सब लोगों को उम्मीद थी कि अंतरिम बजट में अगर सरकार कोई भी स्वतंत्रता लेती है, लिबर्टी लेती है, तो इस जो नौकरी जॉब्स का सवाल है, एम्प्लॉयमेंट का सवाल है, उसके ऊपर वो ज़रूर कुछ करेगी।
हम्म। हम्म।
ऐसा इस बजट में कहीं देखने को नहीं मिला जिससे ये उम्मीद की जा सके कि आने वाले दिनों में इस सरकार की मंशा है कि वो रोजगार बढ़ाए।
जी। ठीक है। हम्म। ठीक है राजीव जी, मैं आपसे यही जानना चाह रहा था, कल आपका प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने ध्यान से सुना, आपको ओला उबर का पता है कि उन्होंने कितनी नौकरियां दी, आपको ये पता नहीं है कि आपके मंत्रालयों ने कितने रोजगार पैदा किए। फरवरी 2018 में खबरें आई थी कि सरकार ने कहा है सारे इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड मिनिस्ट्री से कि बताइए कि आप लोगों ने कितने कितने रोजगार पैदा किए। आप लोगों ने ना तो रिपोर्ट जारी की, ना ही रोजगार के आंकड़े जारी किए।
जी नहीं, ये ये हमारी कमी रही है कि हमने रोजगार के आंकड़े नहीं जमा नहीं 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 शाया किए।
हम्म।
ये कभी मानने को मैं तैयार हूँ। कल जैसा कि हमारे सीईओ साहब अमिताभ कांत जी ने कहा, वो ये भी इसमें ये भी मैं मानने को तैयार हूँ कि जो अपेक्षा रही है, जो जो आकांक्षाएं हैं हमारे युवक और युवतियों की, उसके मुताबिक उसके मुताबिक जो है वो नौकरियां नहीं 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 बना पाए हैं।
हम्म। हम्म।
उस क्वालिटी की, उस लेवल की नौकरियां हम लोग शायद नहीं बना पाए। मगर ये कहना कि एक अर्थव्यवस्था सात दशमलव से ज्यादा बढ़ जाए, उसकी ग्रोथ हो जाए, जो मतलब नॉमिनल टर्म्स में करीब ग्यारह प्रतिशत है, ऐसी हालात में जबकि उसका निवेश, जो प्राइवेट निवेश है, वो सब लोग कहते हैं कि कम हो रहा है क्योंकि इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो जो है वो कम हुआ है।
हम्म। ये कहां से 11 परसेंट हो गया? और मैं मैं ये रा, राजीव जी इसी इसी में मेरा मेरी आपत्ति है कि 11 यूपीए के समय भी आपको याद होगा कि 2004 से 2009 के बीच को जॉबलेस ग्रोथ कहा गया था और इसी एनएसएसओ के आंकड़े पर कहा गया था।
देख नहीं, न, न, रवीश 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 ravish kumar जी,
अब अचानक ही 11 प्रतिशत जीडीपी कैसे हो जाती है?
नहीं, ग्यारह प्रतिशत, सात प्रतिशत रियल है और चार प्रतिशत उसमें इन्फ्लेशन जोड़ा जाता है, इसलिए ग्यारह है, वरना वो रियल जीडीपी ग्रोथ सात परसेंट ही है। मगर मेरा सिर्फ ये कहना है कि ये कोई मुझे अर्थशास्त्री बताए कि सात प्रतिशत ग्रोथ कैसे होगी अगर निवेश भी कम हो रहा है, नौकरियां भी जा रही हैं, तो ये ग्रोथ आ कहां से रही है?
हम्म। ठीक है, ठीक है। तो यशवंत सिन्हा जी आप बता दें, हमारे पास समय जी ठीक है।
ये सिर्फ ये सिर्फ उत्पादकता की बढ़ावत से ही आ रही है।
यशवंत सिन्हा जी आप बता दें कि जो राजीव जी का पॉइंट है उसी पॉइंट पर आप जवाब दे दीजिए, मेरे पास समय थोड़ा कम है।
ये नहीं, ये उत्पादकता से ही आ रही है।
जी
नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि ये ग्रोथ के आंकड़े जो हैं ये बिल्कुल मैनिपुलेटेड आंकड़े हैं। इस ऐसा ग्रोथ हो ही नहीं रहा है और इसीलिए जॉबलेसनेस है और इसीलिए ये सारी परेशानी है।
अच्छा। अरे भाई
अब ये लोग बार बार ये कह रहे हैं कि इतना लार्जेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी और ये वो वो सारा झूठ है।
अरे भाई ये तो आईएमएफ,
हम्म लेकिन क्या ये जरूरी है कि क्या ये जरूरी है?
अरे भाई ये इजाजत दे मुझे कहने की, ये आंकड़े तो आईएमएफ, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, एडीबी सभी लोग इन आंकड़ों को मानते हैं। ये कोई हमारे आंकड़े तो है नहीं।
पर
सारी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं इन आंकड़ों को मान्यता देती हैं, ग्रोथ के आंकड़ों को।
आप अपने, आपके पास अपना आंकड़ा नहीं है, क्या उन्होंने आपसे बेहतर तरीके से आंकड़े जुटा लिए हैं?
है।
उनके आंकड़े भी तो आपके आंकड़े पर आधारित हुआ करते थे।
नहीं नहीं, हमने आंकड़ा दिया नहीं नहीं, वो अपने आप भी तो जांच करती है भाई। और ये ये सारी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं कभी वो सभी झूठ बोल रही हैं कि हमारी ग्रोथ जो है वो सात दशमलव दो प्रतिशत हुई है, ये तो ऐसा नहीं हो सकता।
जी ठीक है, ठीक है,
तो ये बात तो सच मान ही लेना चाहिए और फिर इस बात की जवाब देना चाहिए, वरना ये बात नहीं नहीं देखिए सुनिए तो ये बात तो फिर वही हो रही है यशवंत सिन्हा जी, मैं उनसे कहना वो ऐसी
वो सब वो सभी सरकारी आंकड़ों को मानते हैं। नहीं, हम मैं तो मानता हूं जो हाल के दिनों में
ठीक है, रहने देते हैं, हमारे पास समय कम है।
देखिए
क्या कह रहे हैं आप?
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।
जिस तरह आप लोगों ने आंकड़ों के साथ छेड़छाड़ किया है, किसी सरकार ने इसके पहले नहीं किया है।
जी ठीक है, आ, आ, हम ब्रेक के बाद आते हैं।
किसी सरकार ने आंकड़ों के साथ छेड़छाड़ नहीं किया है।
हम, हम जी जी हम ब्रेक के बाद आते हैं। एक सुधार ये है कि प्रधानमंत्री ने जो पांच एकड़ का वो ठीक ही कहा है, और पीयूष गोयल जो पांच हेक्टेयर, दो हेक्टेयर कह रहे थे, गांव में लोग हेक्टेयर कम समझता है, लेकिन प्रधानमंत्री ने उसको पांच एकड़ कहा है, तो वो सही कहा है। समझने में लगता है कि हम लोगों से भूल हुई है, पर दोनों का आंकड़ा पैमाना ठीक ही था। ब्रेक के बाद बात करते हैं। हमारे साथ यशवंत सिन्हा जी अभी भी बने हुए हैं, योगेंद्र यादव भी जुड़ेंगे। यशवंत सिन्हा जी, एक सवाल है कि ये लोग कहा जा रहा है कि कह रहे हैं कि ये मिडिल क्लास के लिए ये bonanza है। आप अगर वित्त मंत्री होते तो क्या ये पांच लाख तक आय वालों को आ, माफ करने का आप आ, फैसला करते? सरकार ने तो दावा किया कि वो तीन करोड़ लोगों को राहत पहुंचा रही है। आप कह रहे हैं कि रिबेट नहीं है, पांच लाख तक के आमदनी वालों को टैक्स से बाहर किया गया है, फिर भी आप संख्या शायद नहीं देख रहे हैं, वो संख्या सरकार के हिसाब से तीन करोड़ है।
हाँ नहीं, ये एक बड़ा कदम है। जब मैं फाइनेंस कमेटी का, वित्त मंत्री छोड़ दीजिए, पार्लियामेंट की फाइनेंस कमेटी का चेयरमैन था, तो मेरे पास यूपीए गवर्नमेंट का डायरेक्ट टैक्सेस कोड बिल विचार के लिए आया था और उसमें हम लोगों ने ये सुझाव दिया था कि न केवल जो छूट की सीमा है, एग्जेम्पशन की लिमिट, उसको बढ़ाने की ज़रूरत है, बल्कि ऐसा करना चाहिए कि भविष्य के लिए उसको आप इन्फ्लेशन का जो इंडेक्स है उसके साथ जोड़ दीजिए, ताकि ऑटोमेटिकली हर साल वो बढ़ता चला जाएगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कि सरकारी कर्मचारियों की आमदनी में कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स के आधार पर इजाफा होता है, उसी तरह इस छूट में भी इजाफा होता रहेगा।
हम्म। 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 हम्म।
और हम लोगों को कोशिश ये करनी चाहिए कि टैक्स पेयर की संख्या बढ़ाने के लिए दूसरे तरह के उपाय करने चाहिए। <clears throat> ये तो ज़रूर है कि जो सबसे लोएस्ट लेवल है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में टैक्स पेयर्स हैं, लेकिन उनसे जो आमदनी होती है, आय होती है, वो कम होती है।
हम्म। जी। ठीक है।
इसलिए <clears throat> बहुत नुकसान नहीं होगा अगर उनको बाहर किया जाए, लेकिन जो ऐसे लोग जिनकी आय ज़्यादा है और बाहर हैं उनको पकड़ने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपको अंग्रेजी चैनल में भी जाना है। योगेंद्र यादव हैं आ, हमारे साथ। आ, योगेंद्र जी, मैं ये जानना चाह रहा था कि अभी अरुण जेटली ने कहा है कि आप लोग, और आपको भी विपक्ष में मान लेते हैं, आप हैं ही विपक्ष में, कि आप लोग घड़ियाली आंसू रो रहे हैं। उन्होंने अपनी तरफ से पाँच सौ रुपया दे दिया है और जिनकी सरकारें हैं विपक्ष की, वो लोग भी अब अपने तरफ से टॉप अप करें। सरकार अब ये बात कहने लगी है।
आ, सिर्फ हम ही नहीं रवीश भाई, आप भी घड़ियाली आंसू रो रहे थे, क्योंकि आप इतने समय से पता नहीं क्यों नौकरी की बात करते जा रहे हैं, नौकरी, रोजगार, बेरोजगारी, इसका तो वित्त मंत्री जी ने जिक्र भी नहीं किया, तो जाहिर है समस्या तो नहीं है इस देश के अंदर। आप ही लोग खामखां अफवाह फैलाने का काम कर रहे हैं। <laughs> देखिए हकीकत क्या है। हकीकत पहली बात तो ये है कि ये पांचवें साल का छठा बजट था, तो अगर कहें कि 2020 ओवर का मैच था तो ये 21वें ओवर में बैटिंग कर रहे थे आज पीयूष गोयल जी, और 21वें ओवर में सुनते हैं उन्होंने कुछ चौके छक्के लगा दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पहली तो बात यह कि आपको 21वें ओवर में बैटिंग करने का कोई अधिकार नहीं है। पर चलिए, देश में बहुत बड़े संकट हैं, आपको कुछ उसके लिए करना है। कौन से दो बड़े संकट हैं? पहला बेरोजगारी, दूसरा किसान का संकट। बेरोजगारी पे एक शब्द नहीं बोला हमारे देश के वित्त मंत्री ने, समस्या को माना ही नहीं, समाधान करना तो बाद की बात है, उन्होंने तो माना ही नहीं कि ये समस्या है। किसान के मामले में इतना मेहरबानी जरूर है कि उन्होंने माना कि भाई समस्या है, किसान को आमदनी देने की जरूरत है। और फिर उन्होंने कहा कि हमने कुछ ऐसा समाधान निकाला है ऐतिहासिक, क्योंकि ऐतिहासिक से कम तो ये सरकार कभी कुछ करती नहीं है। ऐतिहासिक समाधान है, क्या है कि हम छह हजार रुपए महीने का दे देंगे। मतलब क्या है, पांच सौ रुपए एक महीने का एक परिवार का, पांच लोगों का परिवार है तो एक दिन में तीन रुपया तीस पैसा प्रति व्यक्ति। अब चाय भी नहीं मिलती, गांव में भी नहीं मिलती अब चाय इतने में, तो, तो चाय पे चर्चा हम करना चाहते हैं, मोदी जी उतना तो दे दीजिए। अच्छा, थोड़ा गंभीर बात अगर करें तो आप देखिए, पर एकड़, पांच एकड़ के किसान को एक साल में दो फसल उगाने के लिए बारह सौ रुपए प्रति एकड़ मिलेगा।
एक फसल के लिए 600 रुपए मिलेगा। अब 600 रुपए का क्या मतलब है? मतलब इसके बाद आप कहो किसान की आमदनी बढ़ गई, अब उसे साहूकार के पास जाने की जरूरत नहीं, ये सब डायलॉग दिए गए। अब आप ही सोचिए क्या मजाक है। दूसरी बात ये याद रखिए कि कहा जा रहा है कि सबसे गरीब किसान तक हम पहुंचेंगे। सबसे गरीब किसान कौन है इस देश का? वो है बटाईदार, वो है जो ठेके पे, किराए पे लेके ठेके पे खेती करता है। वो तो इससे बाहर रहेगा, उसको तो छुआ भी नहीं जाएगा, उसको तो इस स्कीम से एक पैसा नहीं मिलेगा। तो फिर क्या खेल है इस स्कीम में?
फिर भी वो बता रहे हैं कि ये 12 करोड़ हैं, मतलब सरकार अगर अपने हिसाब से सोच रही है तो इस 500 रुपए के जरिए वो 12 करोड़ लोगों तक पहुंच रही है 31 मार्च 2019 से पहले, क्योंकि उसके लिए 20,000 करोड़ रुपए वो उसने उसका प्रावधान कर दिया है बैक डेट से।
खेल ये है, बारह करोड़ का आंकड़ा गलत नहीं है, वो बात बिल्कुल सही है, बहुत बड़ी संख्या में ये लोग हैं। हालांकि मैं जरूर कहूंगा कि पांच एकड़ से ज्यादा जिसके पास जमीन है, खास तौर पे देश का बरानी सूखा इलाका, वो बेचारा बहुत गरीब फार्मर हो, किसान होता है, बुंदेलखंड का, मराठवाड़ा का, उस बेचारे को क्यों बाहर रखा है मैं समझ नहीं पाता। बारह हजार करोड़, बारह करोड़ हैं, बहुत बड़ा संख्या है। अगर इनको सचमुच कुछ मिल जाए जिससे इनकी स्थिति सुधरे तो देश में कुछ कल्याण तो होगा। लेकिन क्या वो इरादा है? मुझे इरादा कुछ दूसरा लगता है रवीश, और उसकी पेंच आपको इससे समझ आती है कि आप फरवरी 2019 में अचानक किसान के बारे में व्यथित होके बजट पेश करते हैं। कब बजट लागू होता है? आमतौर से एक मार्च को लागू होना चाहिए, लेकिन किसान के मामले में आप कहते हैं कि ये पिछले साल दिसंबर से लागू होगा, और साथ में यह भी बताना नहीं भूलते हैं कि पहली किस्त आपको अगले दो महीने में मिल जाएगी। मतलब क्या है कि आचार संहिता लगने से पहले यूं जरा बाईपास बना के मैं आपके अकाउंट में दो हजार रुपए पहुंचा दूंगा और आप जरा कमल छाप को याद रखना। यह खेल किया जा रहा है इसके अंदर, इसलिए ऐतराज है इसके बारे में।
एक ब्रेक लेते हैं। सुबह कमाल खान बात कर रहे थे बाराबंकी के किसानों से, तो उन लोगों ने काफी बारीकी से समझा दिया कि इस 500 रुपए से कुछ होने वाला नहीं है। दरअसल कुछ भी जो किया जा रहा है उससे खेती के सेक्टर में कुछ हो नहीं रहा है। आप खुद भी जाकर देखें, कहीं कहीं तो होता ही है इस देश में, कुछ ना कुछ तो हो ही जाता है, लेकिन जो ढांचा बनना चाहिए ना तो मंडी का ढांचा बन रहा है। केवल यही कहा जाता है कि लोग अब कोल्ड स्टोरेज बनाएं, सप्लाई चेन आजकल एक शब्द का इस्तेमाल होता है, पिछले 10 साल से सुन रहा हूं, मगर वो किसानों की बात जब आती तो सप्लाई चेन कहीं नजर नहीं आती। ब्रेक के बाद और बात करेंगे। योगेंद्र जी, आपने कहा कि बजट में बजट में नौकरी या रोजगार पर वित्त मंत्री ने एक जरा भी कुछ नहीं कहा, लेकिन अरुण जेटली ने अमेरिका से ट्वीट किया है जिसे नौ सौ सत्तावन लोगों ने रीट्वीट किया है और तीन हजार आठ उनतालीस लोगों ने लाइक्स किया है। उसमें लिख रहे हैं कि अगर if there is no job creation, अगर कोई नौकरी का पैदा नहीं हुई, रोजगार सृजित नहीं हुआ जैसा कि आरोप लगाया जा रहा है, तो there should have logically been a great social unrest in the country. मतलब समाज में आंदोलन हो रहा होता, उथल पुथल मच गया होता। पिछला पांच साल काफी without a single major protest movement, पिछले पांच साल में बिना एक भी आंदोलन के पिछला पांच साल गुजरा है। इस पर आपकी टिप्पणी?
एक तो ट्वीट और लाइक के बारे में कर दूं, अगर अरुण जेटली ये भी ट्वीट कर देंगे कि this is a day, today is Monday, तो उसके 500 रीट्वीट और 10,000 के करीब उसके लाइक्स हो जाएंगे। उसका एक तरीका है, बीजेपी ने ईजाद किया है, मेरे ख्याल में दो रुपये रीट्वीट का रेट है, जो भी है वो है, उसको छोड़ दीजिए, लाइक और रीट्वीट को तो आप भूल जाइए। ये मैं कल परसों से सुन रहा हूं बीजेपी के लोगों से कि भाई अगर अन, अगर अनएम्प्लॉयमेंट है, कल तो मेरे को किसी सज्जन ने कहा कि फिर सड़कों पे दंगे क्यों नहीं हो रहे हैं। मैंने कहा कि ठीक है, आप आमंत्रित कर रहे हैं, बिल्कुल आप इस देश के युवकों को चुनौती दे रहे हैं, मैं दंगे तो नहीं दिखा सकता, मैं आपको इतना जरूर दिखा सकता हूं तीन चार चीजें। नंबर एक, इस देश में पिछले दस दिन में तीन बड़े राष्ट्रीय चुनाव सर्वेक्षण आए हैं, तीनों ने बीजेपी को आगे ही रखा है और तीनों कहते हैं कि बेरोजगारी इस देश का सबसे बड़ा मुद्दा है। नंबर दो, इस देश में जहां भी आप 500-700 नौकरी एडवर्टाइज कर दीजिए, आपको लाखों आवेदन पत्र मिल जाते हैं। नंबर तीन, सीएमआई जो कि इंडिपेंडेंट एजेंसी है, जिसने बताया है कि एक करोड़ दस लाख नौकरियां कम हुई हैं। और एनएसएसओ, एनएसएसओ में जो हो रहा है रवीश, आपने जरूर बताया होगा अपने दर्शकों को, माने शर्म की बात है हम क्या कर रहे हैं। इस देश की अंतर्राष्ट्रीय सबसे प्रतिष्ठा रखने वाला संस्थान एनएसएसओ, उसका सर्वेक्षण ये बता रहा था कि 6% खुली बेरोजगारी इस देश में है, नौजवानों में 18-20% के करीब बेरोजगारी है। चूंकि सरकार को मंजूर नहीं था, सरकार ने उसको दुनिया के सामने आने नहीं दिया, जबकि सरकार को कोई अधिकार नहीं है। इन सबको करते हुए फिर अरुण जेटली जब ऐसी बातें कहते हैं तो मुझे लगता है कि देश के युवकों को आमंत्रण है कि भाई जब तक तुम सड़क पे दंगा नहीं करोगे तब तक तो हम देखेंगे नहीं, आओ कुछ करके दिखाओ। मैं समझता हूं चुनौती है युवकों को कि आओ अब कुछ करके दिखाओ। अब तो इस देश के मंत्रियों ने बता दिया है कि दंगे के सिवाय तो कुछ भाषा नहीं समझते हैं, क्या करना चाहिए आप ही बताइए, इसका क्या अर्थ निकालें।
एसएससी को लेकर आंदोलन हुआ, न जाने अन्य राज्यों में भी इतने आंदोलन हुए। मध्य प्रदेश में जो शिक्षक हैं, राजस्थान में भी नौजवान यूनिवर्सिटी में धरने पर बैठे रहे, और फिर भी हमारे वित्त मंत्री कहते हैं कि आंदोलन नहीं हुआ इसलिए वहाँ रोजगार बेरोजगारी नहीं है। ये रोजगार के होने का लेकिन शानदार पैमाना है। मुझे लगता है कि एनएसएसओ की ज़रूरत नहीं है। पर योगेंद्र जी, मैं खेती पर फिर से वापस आना चाहता हूं कि पहले कहा गया कि कर्ज माफी समाधान नहीं है, अब कहा गया कि एक यूनिवर्सल बेसिक इनकम लाई जाएगी जिसमें लोगों को आमदनी मिलेगा, जो अरविंद सुब्रमण्यन ने लिखा अपना आर्टिकल में एक प्रस्ताव दिया। लेकिन ये जो प्रस्ताव आया है, ये आपको लगता है कि इस दिशा में अगर आगे चला जाए तो तो लाभ हो सकता है किसानों को?
रवीश, दोनों चीज़ों की ज़रूरत है, दोनों ही बातें सही है। किसान को कर्ज माफ़ी की भी आवश्यकता है, वो अनिवार्य है, लेकिन वो पर्याप्त नहीं है, कर्ज मुक्ति की ज़रूरत है। इसी तरह से इनकम सप्लीमेंट, आय में योगदान की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ आज जो काम हुआ है उसका एक ये छोटा सा सकारात्मक पक्ष है, वो ये कि सरकार ने माना कि किसान को आय में सीधे सपोर्ट देने की आवश्यकता है, ये अच्छी बात हुई है। लेकिन जो दिया है उन्होंने वो मजाक है, छह हजार रुपए वाला। अगर ये इस दिशा में हम आगे बढ़ते हैं और ये सवाल पूछना बंद कर दें हम कि किसान को आय चाहिए या कर्ज माफी चाहिए, सिर्फ किसान के बारे में हम पूछते हैं, बाकी किसी के बारे में नहीं पूछते। किसी हमारा अगर घर में कोई बीमार हो, हम ये नहीं पूछते कि तुम्हें एंटीबायोटिक चाहिए या टॉनिक चाहिए या तुम्हें प्राणायाम करना चाहिए। हम कहते हैं तीनों करो ना भाई, इंजेक्शन भी देना पड़ेगा, ये भी देना पड़ेगा। अगर किसान से लगाव है तो हम कहेंगे कि तुम्हें ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, सबकी ज़रूरत है, लेकिन उसे गंभीरता से किया जाए। और रवीश, मैं ये भी चाहता हूँ आज के बजट में अगर सर, क्या ही अच्छा होता अगर सरकार हमें कुछ बता देती। आज का बजट, ये छठवां बजट पाँच साल में, इसमें क्या होना चाहिए था? इसमें आउटकम बजट आना चाहिए था, जो कि एक लीगल डॉक्यूमेंट है, बताते हुए कि हमने जो पैसा खर्च किया उससे क्या निकला इस देश में। पिछले तीन साल से इस देश की सरकार हमें बार बार बता रही है कि किसानों की इनकम दोगुनी होने वाली है, राष्ट्र उस दिशा में अग्रसर है, पूरा राष्ट्र बड़ा खुशी मना रहा है इस चीज का। अब तीन साल बीत गए हैं इस डिक्लेरेशन को, तो छह साल में से तीन साल बीत गए। अब हमें पूछना नहीं चाहिए कि साहब आपने सौ प्रतिशत बढ़ानी थी इनकम, तीन साल में कहां तक पूछे? ये सवाल मैंने अभी हाल ही में जयंत सिन्हा जी से पूछा पंद्रह मिनट पहले। ये सवाल मैंने देश के वित्त राज्य मंत्री से पूछा, इस देश के NITI Aayog के सीईओ से पूछा पिछले चार घंटे में। तीनों बगले झांक रहे थे, कोई मुझे कविता सुनाने लगा, कोई मेरे मंतव्य गढ़ने लगा, कोई मुझे गाली देने लगा। भाई इस पर जवाब क्यों नहीं दे सकती है सरकार? बता दीजिए ना कि आपने तीन साल के अंदर पचास परसेंट बढ़ा दी, आपने चालीस परसेंट बढ़ा दी, बीस परसेंट बढ़ा दी, जवाब क्यों नहीं देते इस चीज का?
योगेंद्र जी, एक आखिरी सवाल मैं आपसे जानना चाहता हूं कि पिछले साल तक इस पाँच सौ रुपये बढ़ाने के पहले के फैसलों में अगर आप देखें तो एमएसपी को लेकर काफी ढिंडोरा पीटा गया और उसके दावे किए गए।
जब इसका जवाब नहीं मिलेगा तो हम कैसे आगे बढ़ेंगे?
आप हमारे दर्शकों को बताते भी रहे, लेकिन फिर भी बता सकते हैं क्या कि इसका कोई लाभ हो रहा है या फिर आ, ये पैसा भी एक तरह से इसका ढांचा जो नहीं होने की वजह से बर्बाद ही हो रहा है एक तरह से?
एमएसपी पे सरकार ने पिछले साल दो बड़ी घोषणाएं की ऐतिहासिक, क्योंकि ऐतिहासिक से कम तो ये सरकार कुछ करती नहीं है। पहली घोषणा ये थी कि हमने स्वामीनाथन आयोग के हिसाब से लागत का डेढ़ गुना कर दिया है। वो बात में झूठ था क्योंकि दरअसल उन्होंने आंशिक लागत का डेढ़ गुना किया था, पर चलिए मान लिया। उसके पांच साल को टोटल देखें तो यूपीए ने दाम ज्यादा बढ़ाए थे एमपीए एनडीए की तुलना में, चलिए इसे छोड़ दीजिए। उसके बाद सरकार ने एक और ऐतिहासिक घोषणा की, वो थी पीएम आशा योजना, कि अब हम इस एमएसपी पे दाना दाना खरीद लेंगे किसान का। ये असली बात थी। तो मैंने कहा चलिए अब देख लेते हैं, और मैंने नीति आयोग के अध्यक्ष से शर्त भी लगा ली कि आप करके दिखाइए, मैं आके सैल्यूट करूंगा आपको। एक मंडी नहीं है रवीश, मैं आपके प्रोग्राम पे गंभीरता से कह रहा हूं, कोई भी दर्शक मुझे गलत बता दे, इस देश की एक भी मंडी नहीं है जहां धान को छोड़ के एक भी फसल किसान ने एमएसपी पे बेची। और ये सरकार की अपनी वेबसाइट से बोल रहा हूं मैं।
ठीक है जी, बहुत बहुत जी शुक्रिया।
क्या हुआ? प्रधानमंत्री के नाम पे इतनी बड़ी आपने योजना बनाई, कुछ नहीं हुआ।
ठीक है, समय नहीं है योगेंद्र जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मजदूरों के लिए यही घोषणा है कि अगर आप असंगठित क्षेत्र में काम करते हैं और आपकी उम्र 29 साल है फरवरी 2019 में, तो आप अभी से हर महीने सौ रुपये जमा कीजिए। भारत की सरकार अपना सौ रुपया जमा करेगी और 2050 में जब आप 60 साल के हो जाएंगे तो तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन मिलेगी। इस तीन हज़ार की वैल्यू क्या रहेगी, मिलेगी कि नहीं मिलेगी, लेकिन हेडलाइन तो बन जाएगी। नमस्कार।